नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा इस वीडियो में लेकर आई हूँ class12 के स्टूडेंट्स के लिए सेकेंड टर्म का सिलेबस का फर्स्ट चैप्टर बंगाल चित्र शैली। दोस्तों, फर्स्ट टर्म में हमने पढ़ा था लघु चित्रों के बारे में जो संबंधित थे राजस्थान, पहाड़ी, मुगल और दक्षिणी कला शैली से। लघु चित्र शैली की परंपरा को ही आगे जब बंगाल में ले जाया गया और शुरू किया गया तो उसको नाम दिया गया बंगाल चित्र शैली। लेकिन बाकी की लघु चित्रों में और बंगाल चित्र शैली में बने चित्रों में क्या अंतर था कि वो परंपरा से हट करके बनाए गए थे, आधुनिक काल की कला के अंतर्गत बनाए गए थे। जब राज, राजपूत में रजवाड़ों का विघटन होना शुरू हो गया, मुगल शासक भी पराजित हो गए और उसके बाद जब अंग्रेज लोग या ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे को रूल करने लगी इंडिया में, उस वक्त उन्होंने एक शैली को जन्म दिया जिसका नाम था कंपनी शैली। और कंपनी शैली पर चित्र जो हैं आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन उस कंपनी शैली के विरोध में ही भारतीय कलाकारों ने जिस चित्र शैली को शुरू किया, जिससे कि भारतीय चित्रकला का जो विदेशों में आ, मतलब एक तरह से अपमान हो रहा था, उसको बचाने के लिए या भारतीय कला की मौलिकता को दोबारा से शुरू करने के लिए कलाकारों ने जिस कला शैली को शुरू किया उसको बोल देते हैं बंगाल चित्र शैली। आप हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं और बाकी सब्जेक्ट्स में भी पढ़ते हैं। आपने औद्योगिक क्रांति या आधुनिक क्रांति या आधुनिक दौर या फिर मॉडर्न चीज़ों के बारे में पढ़ा है, उस दौर के बारे में जाना है। तो अगर हम चित्रकला के मॉडर्न दौर की बात करें या आधुनिक कला की बात करें तो हम इस चीज़ को शुरू करते हैं बंगाल चित्र शैली से। बंगाल चित्र शैली की शुरुआत करी थी अवनींद्रनाथ टैगोर ने। इनका नाम आपने शायद ना सुना हो, लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर का नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। रविंद्रनाथ टैगोर वही जिन्होंने राष्ट्रगान लिखा है, जनगण मन, जो हम सभी लोग जानते हैं। उन्हीं के बड़े भाई के बेटे थे अवनींद्रनाथ टैगोर, और अवनींद्रनाथ टैगोर के एक बड़े भाई भी थे जिनका नाम था गगेंद्रनाथ टैगोर। ये दोनों ही चित्रकार थे, लेकिन भारतीय कला या बंगाल शैली का जन्मदाता जाना जाता है अवनींद्रनाथ टैगोर को, और इनको ही आधुनिक कला का पिता भी कहा जाता है, क्योंकि इन्हीं की कला से और इन्हीं के प्रयासों से भारतीय कला का आधुनिक दौर शुरू हुआ था। ये हमने जाना कि बंगाल चित्रशैली कैसे आई, कब आई, तो उसके बारे में 20वीं शताब्दी का जो समय है वो माना जाता है कि बंगाल शैली का प्रादुर्भाव 20वीं शताब्दी से हुआ, क्योंकि 1861 ईस्वी में अवनींद्रनाथ टैगोर का जन्म हुआ था, कलकत्ता में हुआ था, जोड़ासांको नामक एक जगह है जहाँ पर उनका जन्म हुआ था। उनके जन्म के बाद जब वो थोड़े से युवा हुए और कला की दृष्टि में उन्होंने अपनी रुचि दिखाई और वो ईवी हेवेल से मिले और ईवी हेवेल की प्रेरणा से जब उन्होंने कला विद्यालय कलकत्ता में पहला कला विद्यालय जब उन्होंने खोला, तो कलकत्ता से पहले मद्रास में भी खुल चुका था, लेकिन कलकत्ता में जब पहला कला विद्यालय अवनींद्रनाथ टैगोर ने खोला तो उसको उन्होंने बंगाल शैली नाम दिया। बंगाल शैली की विशेषता क्या थी दोस्तों, मैं अभी बुक में जो लिखा है उसको पढ़ाने से पहले मैं बस थोड़ा सा क्या रहता है कि हम उस टॉपिक पे पहुंच जाएं जो हम जानना चाह रहे हैं। जब हमको वो क्लियर हो जाता है उसके बाद हमको जो बुक्स में दिया होता है हम उसको पढ़ लेते हैं। और जैसे कि मैं बहुत ज़्यादा बुक यूज़ भी नहीं करती हूँ पढ़ाते वक्त, तो आ, ये बुक आपको ऐसे दिख भी रहा होगा तो इसको आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको समझाऊंगी कि बंगाल कला शैली या बंगाल चित्र शैली क्या है। तो ईवी हिवेल और अवनींद्रनाथ के प्रयासों से आ, बंगाल चित्र शैली की शुरुआत हुई, कलकत्ता में हुई और शांति निकेतन नामक भवन में हुई। शांति निकेतन एक वो भवन था जिसके अंदर वो सभी निवास करते थे, टैगोर भवन जिसको पहले बोला जाता था, और फिर उसके बाद उसी के अंदर कला विद्यालय की स्थापना हो गई। इसी समय को आधुनिक काल भी कहा जाता है, बंगाल चित्रशैली भी कहा जाता है और पुनर्जागरण काल भी कहा जाता है। किसका पुनर्जागरण? भारतीय कला का पुनर्जागरण। तो इसके बारे में थोड़ा सा अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि बंगाल चित्रशैली की उत्पत्ति और में क्या दे रखा है हमें। तो उत्पत्ति 20वीं शताब्दी में हुई थी, राष्ट्रवादी आंदोलनों के चलते हुई थी। एक बुलंद आवाज में पश्चिमी यथार्थवाद को की प्राणहीन कला शैली का अंधाधुनकरण करने से अपने आप को अलग करने लगे कौन? भारतीय कलाकार। जब उसके बाद इस कला की शुरुआत हुई और इसमें कुछ लोग थे जिन्होंने अवनींद्रनाथ टैगोर का साथ दिया, वो थे नंदलाल बोस, क्षितिजनाथ मजूमदार और क्या नाम, शैलेंद्रनाथ डे, राम किंकर बैज, डीपी राय चौधरी, ये प्रमुख बंगाल शैली के कलाकार थे, जिनमें से कुछ मूर्तिकार थे और कुछ चित्रकार थे। लेकिन यहाँ पर कुछ नाम आपको दिए गए हैं, जैसे कि राजा रवि वर्मा, मैं थोड़ा सा पॉइंट कर देती हूँ। कुछ नाम आपको दिए गए हैं, जैसे कि राजा रवि वर्मा, अवनींद्रनाथ के बारे में मैंने बता दिया, गगेंद्रनाथ अवनींद्रनाथ के बड़े भाई थे और रविंद्रनाथ इनके चाचा होते थे। नंदलाल बोस जो कि अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य थे और यामिनी राय। इनमें से सिर्फ और सिर्फ अवनींद्रनाथ टैगोर और नंदलाल बोस, ये जो दो आर्टिस्ट हैं, सिर्फ इनको हम बंगाल शैली का कलाकार बोलते हैं। बाकी राजा रवि वर्मा, गगेंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर और यामिनी राय, ये बंगाल शैली के कलाकार नहीं थे, लेकिन ये विरोधी थे किसके? पश्चिमी सभ्यता का जो हम कॉपी कर रहे थे, अनुकरण कर रहे थे, या फिर कंपनी शैली में जो चित्र बन रहे थे और जिससे हानि हो रही थी हमारी मौलिक कला को, तो उसके विरोध में ये सभी कलाकार खड़े हुए थे अपने अलग-अलग प्रयासों से। तो अवनींद्रनाथ का प्रयास इस क्षेत्र में था, बंगाल चित्र शैली की स्थापना। बंगाल चित्र शैली में हमने क्या किया, क्या हुआ था असल में कि आ, कंपनी शैली आई, जो चित्रकार थे पहले उन चित्रकारों को संरक्षण था राजाओं का, राजा उनको अपने दरबार में रखते थे, राजपूत हों चाहे मुगल हों चाहे पहाड़ी सम्राट हों, तो वो उनको पे करते थे और चित्रकार पेंटिंग्स बनाते थे जैसा कि राजा लोग बनवाते थे, चाहे ग्रंथ चित्रांकन करा रहे हैं चाहे स्वतंत्र पेंटिंग बनवा रहे हैं। लेकिन उनका जब एक तरह से ये राजा वाली परंपरा चली गई तो चित्रकार बेघर हो गए, अभी वो क्या करेंगे? तो उस वक्त क्या हुआ कि कंपनी शैली में चित्र बनने लगे और अंग्रेज अधिकारी उनसे चित्र बनवाने लगे, कैसे कि हम तुम्हें इतने रुपए देंगे और तुम्हें ये पेंटिंग बनानी है। तो चित्रकार अपना जीवन यापन के लिए या परिवार को पालने के लिए क्या किया कि जैसा वो लोग चित्र बनाते थे वैसा वो लोग बना के देते थे, जिसके लिए कलर और शीट उनको ईस्ट इंडिया प्रोवाइड करती थी या वो व्यक्ति प्रोवाइड करता था जो उनसे वैसे चित्र बनवाते थे। इसी तरह से तो उनके टॉपिक क्या होते थे चित्र बनवाने के, कि जिससे कि वो भारतीय दशा को दिखा सकें अपने कंट्री में। तो उन्होंने सपेरा बनवाया, बंदर मचा नचाता हुआ मदारी बनवाया, किसी परिवार में अगर झगड़ा हो रहा है तो उस कलह को दिखाया, बाजार के दृश्य दिखाए, हमारे यहाँ के जो लोग थे उनके रहन सहन, दैनिक जीवन से संबंधित चित्रों को उन्होंने बनाया और फिर उसको ले जा कर के अपनी कंट्री में दिखाया, जिससे कि हमारी जो आर्ट थी उसका एक तरह से मतलब बुरा दौर ये देखा जा सकता है कंपनी शैली में, भारतीय कला का बुरा दौर। और उससे उबरने के लिए बंगाल शैली की शुरुआत हुई और बंगाल शैली में लेकर के आए क्या, जो हमारी समृद्ध कला परंपरा थी। क्या थी हमारी समृद्ध कला परंपरा? जो अजंता में चित्र बने, जो राजस्थानी में चित्र बने, जो मुगल शैली में चित्र बने, और इसके अलावा जो हमारे प्रतीकात्मक सौंदर्यात्मक चित्रण होते थे, उस परंपराओं को, वहाँ की लयात्मक रेखाओं को, वहाँ के भावों को उठा करके बंगाल शैली में चित्रकार लेकर आए और उन्होंने उन्हीं रेखाओं पर और उन्हीं रंगों के आधार पर चित्रांकन करना शुरू किया, बशर्ते जो उनके विषय थे चित्रांकन के वो बदल गए। अब बंगाल शैली में हमारे विषय क्या हो गए? बंगाल शैली में हमारे विषय हो गए चित्रकार के अपने मन मर्जी पर, यानी कि चित्रकार ने जो चित्र बनाए उसके विषय तो अपने थे, लेकिन उसकी जो रेखाएं थीं, उसकी जो कला शैली थी, उसकी जो परंपराएं थीं, वो वही थी जो हमारी अजंता, एलोरा, बाघ या फिर राजस्थानी और मुगल कला में देखने मिलती हैं। ये चीज़ आपको पता चली। अब इसके बाद आ जाते हैं कि बंगाल शैली की जो स्पेशल क्वालिटी है या जो देन है वो क्या है। तो दोस्तों है जापान की वॉश तकनीक। तो इसको सीखा था अवनींद्रनाथ टैगोर ने। किससे सीखा था? दो जापानी कलाकार, जिसमें कि एक का नाम हिसिदा और एक का नाम मैं अभी भूल रही हूँ, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगी। तो हिसिदा और याकोवान या याकोवान ताई ताइक्वान करके कुछ इसी तरह से कुछ जापानी दो आर्टिस्ट हैं जिनसे उन्होंने वॉश तकनीक सीखी थी। और उस वॉश तकनीक को सीखने के बाद फिर उन्होंने सिखाई अपने शांति निकेतन कला विद्यालय में अपने शिष्यों को वो तकनीक दी। अब वो तकनीक क्या है, वॉश तकनीक क्या है? तो इसके लिए वॉश तकनीक क्या है, तो इसके अंदर सबसे पहले हम एक हैंडमेड शीट लेते हैं, उसके अंदर ड्राइंग करते हैं। ड्राइंग करने के बाद फिर हम किसी एक कलर को उठाते हैं और उस पेंटिंग में उस कलर की जहाँ जहाँ पर नीड होती है हम उस कलर को प्लेस कर देते हैं, भर देते हैं। उसके बाद हमें उस शीट को, जब वो कलर सूख जाता है तो उस शीट को हम पानी में डुबा देते हैं और उसको भिगा देते हैं, कलर को छुटा लेते हैं। तो जितनी नीड कागज़ को होती है वो उस कलर को अपने अंदर ले लेता है। उस शीट को फिर हम सुखाते हैं और सुखाने के बाद फिर उसमें दूसरा कलर लगाते हैं। इस तरह से हम उसको दोबारा धोते हैं, फिर सुखाते हैं, फिर लगाते हैं। इस तरह की प्रक्रिया हम बार-बार दोहराते हैं। कब तक? जब तक कि हमारा पूरे शीट पे जो जो कलर हमें देना है नहीं दे देते।
उसके बाद पूरा शीट को कलर लगाने के बाद जब लास्ट बार धोने के बाद सुखाया जाता है तो जब वो थोड़ा हल्का गीली रहती है तो उसके ऊपर पतले कलर की एक कोट मारी जाती है, जिसको वॉश कहते हैं कि हम वार्निश कर रहे हैं या वॉश कर रहे हैं। तो पतले रंग की एक वार्निश उस पर दी जाती है और उसके बाद जो हमने ड्राइंग की होती है उस ड्राइंग को पतली बारीक लयदार रेखाओं से निकालते हैं। ये कहलाती है जापानी वॉश तकनीक। और इस तकनीक को सबसे पहले भारत में लेकर आए थे अवनींद्रनाथ टैगोर, जो उन्होंने दो जापानी कलाकारों से सीखी थी और बाद में उन्होंने इस तकनीक को अपने शिष्यों को भी दिया। इससे क्या होता था कि वो ऐसे लगते थे, रहस्यमय एक वातावरण उस चित्र में हो जाता था, स्वप्नलोक जैसे चित्र नजर आने लगते थे और धुंध या कोहरा छा रहा है ऐसा दिखने लगता था। अगर संभव हुआ तो मैं आपको दिखाती हूँ, अगर इन पेंटिंग्स में से कोई वॉश है तो। ठीक है दोस्तों, अभी इन चारों में से कोई भी वॉश पेंटिंग नहीं है, लेकिन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जो भी बंगाल शैली की दिखाऊंगी उसके अंदर आपको वॉश पेंटिंग ज़रूर दिखाऊंगी कि वॉश पेंटिंग कैसी होती हैं। तो रंग कौन से यूज़ होते हैं? वाटर कलर ही यूज़ होते हैं रंग भी, बस उनको प्रयोग करने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। इस चैप्टर में हमने सीखा बंगाल चित्रशैली क्या है, बंगाल चित्र शैली के विषय क्या है, बंगाल चित्र शैली की प्रमुख विशेषता क्या है, बंगाल चित्र शैली के प्रमुख कलाकार कौन-कौन से हैं और बंगाल चित्र शैली पर कौन सी कला का प्रभाव हमको देखने मिलता है। मैं दोबारा रिपीट करती हूँ, बंगाल शैली आधुनिक कला है, कला का आधुनिकीकरण जो है वो बंगाल शैली से शुरू हुआ। बंगाल शैली के प्रमुख कलाकार यहाँ पर आपको दिए गए हैं, जिसमें नंदलाल बोस, असित कुमार हल्दर, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, देवी प्रसाद राय चौधरी, साधना चरण उकील, शैलेंद्रनाथ डे, मुकुल डे, सुरेंद्र गांगुली, रविशंकर रावल और ए आर चुगताई, के वेंकटप्पा, ये इस शैली के प्रमुख कलाकार हैं। इस कला पर प्रभाव है अजंता एलोरा का, राजस्थानी मुगल का। इस शैली के विषय है जो भी कलाकार के अपने मनपसंद विषय रहे वो, और लेकिन उनकी जो शैली थी वो प्रभावित थी अजंता और मुगल से। बाग शैली, बंगाल शैली को जो लेकर के आए अस्तित्व, जिसने बंगाल शैली का शुरू किया वो थे अवनींद्रनाथ टैगोर, और उनको प्रेरणा दी थी ई वी हवेल ने, जो कि इससे पहले आ, मद्रास कला विद्यालय में प्रोफेसर थे।
इसके अलावा अवनींद्रनाथ टैगोर ने एक चित्र जो था, जो बनाया था बंगाल शैली में, जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है भारत माता, बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था। भारत माता चित्र पे हम और ज़्यादा बातें करेंगे हमारी दूसरी वीडियो में। आशा करती हूँ दोस्तों आपको मेरी वीडियो बंगाल शैली पर ही अच्छी लगी होगी और जल्दी ही मैं बंगाल शैली पर एक दूसरी शॉर्ट वीडियो लेकर आऊँगी जो इससे भी शॉर्ट होगी और उसके अंदर आपको कुछ इम्पोर्टेंट लाइन मैं उसके अंदर दूंगी जिसको आपको याद करना रहेगा, नोट करके रखना रहेगा अपनी कॉपी में, जिससे कि एग्ज़ाम टाइम पे वो आपके काम आ सके। तो दोस्तों मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।